दोस्तों नमस्कार। दोस्तों, आज की रस भरी ज़िंदगी और भीड़ भाड़ भाग दौड़ में लोग अपनी सेहत का ध्यान नहीं रख पाते हैं। ऐसे में दोस्तों बहुत सारी ऐसी बीमारियाँ हैं जिसके हम शिकार होते जा रहे हैं और उनमें से दोस्तों एक बहुत बड़ी बीमारी है जिसे कहते हैं किडनी फेलियर। आप जानते हैं कि किडनी का हमारे शरीर में बहुत बड़ा योगदान है और ये हमारे महत्वपूर्ण अंगों में से एक है। दोस्तों अगर किडनी में कोई समस्या हो रही है तो इसका संकेत आपको पहले से ही मिल जाता है। तो आइए देख लेते हैं कि वो कौन-कौन से लक्षण हैं, कौन-कौन से ऐसे सिम्टम्स हैं जो किडनी फेलियर की ओर संकेत करते हैं। किडनी शरीर से अपशिष्ट उत्पादों को छानने के लिए जिम्मेदार होती है। कुछ संभावित संकेत हैं जो बताते हैं कि आपको किडनी की बीमारी हो सकती है। यहाँ उन्हीं संकेतों के बारे में हम आपको बता रहे हैं। दोस्तों कुछ खास बातें हैं। आपको पता है कि किडनी शरीर से अपशिष्ट उत्पादों को छानने के लिए जिम्मेदार होती है। लाखों लोग किडनी की कई तरह की बीमारियों के साथ जी रहे हैं। इस किडनी की बीमारी के संकेतों को आप जान लीजिए और उस पर आप ध्यान दीजिए। हम सभी जानते हैं कि प्रत्येक मानव शरीर में दो किडनी होती हैं जो मुख्य रूप से यूरिया, क्रिएटिनिन एसिड आदि अपशिष्ट उत्पादों को छानने के लिए जिम्मेदार होते हैं। लाखों लोग किडनी की कई तरह की बीमारियों के साथ जी रहे हैं और उनमें से ज़्यादातर को इसके बारे में जरा भी अंदाज़ा नहीं है। किडनी की बीमारी के लक्षण कई हैं, लेकिन कभी-कभी लोग उन्हें अनदेखा कर देते हैं या अन्य परिस्थितियों के लिए जिम्मेदार ठहराते हैं। इसके लिए अलावा किडनी की बीमारी वाले लोगों को लक्षण जल्दी महसूस नहीं होते हैं, जबकि यह जानने का एकमात्र तरीका है कि आपको किडनी की बीमारी है या नहीं, टेस्ट करवाना चाहिए। अगर आपके पास high blood pressure, diabetes, kidney failure का पारिवारिक इतिहास या 60 वर्ष से अधिक उम्र के कारण किडनी की बीमारी का खतरा है तो किडनी की बीमारी के लिए सालाना टेस्ट कराना जरूरी है। हालांकि कुछ संभावित संकेत हैं जो बताते हैं कि आपको किडनी की बीमारी हो सकती है। यहाँ उन्हीं संकेतों के बारे में हम आपको बता रहे हैं और उसका जिक्र कर रहे हैं। आप अगर अधिक थके हुए हैं तो किडनी फंक्शन में गंभीर कमी से रक्त में विषाक्त पदार्थों और अशुद्धियों का निर्माण हो सकता है। इससे लोगों को थकान, कमजोरी महसूस हो सकती है और ध्यान केंद्रित करना मुश्किल हो सकता है। किडनी की बीमारी की एक और जटिलता एनीमिया है, जो कमजोरी और थकान का कारण बन सकती है। दोस्तों, बार-बार मुंह सूखना, जीभ में जलन या छाले इस खतरनाक बीमारी के लक्षण अगर हैं तो समय रहते आप हो जाइए सावधान। आपको सोने में परेशानी हो रही है, किडनी की समस्या हो सकती है। जब किडनी ठीक से फिल्टर नहीं कर रहे होते हैं तो विषाक्त पदार्थ रक्त में रहते हैं, इससे सोना मुश्किल हो जाता है। मोटापे और क्रोनिक किडनी रोग के बीच एक लिंक भी है और सामान्य आबादी की तुलना में क्रोनिक किडनी रोग वाले लोगों में स्लीप एपनिया अधिक आम है।
आपकी ड्राई और खुजली वाली त्वचा है। हेल्दी किडनी कई महत्वपूर्ण कार्य करती है। वे आपके शरीर से अपशिष्ट और अतिरिक्त तरल पदार्थ निकालते हैं, लाल रक्त कोशिकाओं को बनाने में मदद करते हैं, हड्डियों को मजबूत रखने में मदद करते हैं और आपके रक्त में खनिजों की सही मात्रा को बनाए रखने का काम करते हैं। ड्राई और खुजली वाली त्वचा खनिज और हड्डी की बीमारी का संकेत हो सकती है, जो अक्सर बेहतर किडनी की बीमारी के साथ होती है। जब किडनी अब आपके रक्त में खनिजों और पोषक तत्वों का सही संतुलन नहीं रख पाते हैं। आपको अधिक बार पेशाब करने की ज़रूरत महसूस होती है। अगर आपको अधिक बार पेशाब करने की ज़रूरत महसूस होती है, खासकर रात में, तो यह किडनी की बीमारी का संकेत हो सकता है। जब किडनी के फिल्टर क्षतिग्रस्त हो जाते हैं तो यह पेशाब करने की इच्छा में वृद्धि का कारण बन सकता है। कभी-कभी यह पुरुषों में यूरिनरी इन्फेक्शन या बढ़े हुए प्रोस्टेट का भी संकेत हो सकता है। आप अपने पेशाब में खून देखते हैं तो हेल्दी किडनी आमतौर पर रक्त से अपशिष्ट को मूत्र बनाने के लिए शरीर में रखते हैं, लेकिन जब किडनी के फिल्टर क्षतिग्रस्त हो जाते हैं तो ये रक्त कोशिकाएं मूत्र में रिसाव करना शुरू कर देती हैं। किडनी की बीमारी का संकेत देने के अलावा मूत्र में रक्त ट्यूमर, किडनी की पथरी या संक्रमण का संकेत हो सकता है। आपका पेशाब अगर झागदार है तो मूत्र में अत्यधिक बुलबुले मूत्र में प्रोटीन का संकेत देते हैं। यह झाग उस झाग की तरह लग सकता है जिसे आप अंडों को खुरचते समय देखते हैं, क्योंकि मूत्र में पाया जाने वाला सामान्य प्रोटीन एल्बुमिन वही प्रोटीन होता है जो अंडों में पाया जाता है। अगर आंख के आसपास लगातार सूजन का अनुभव होता है तो मूत्र में प्रोटीन एक प्रारंभिक संकेत है कि किडनी के फिल्टर क्षतिग्रस्त हो गए हैं, जिससे प्रोटीन मूत्र में लीक हो जाता है। आपकी आंखों के आसपास या फुसफुस इस फैक्ट के कारण हो सकता है कि आपकी किडनी शरीर में रखने के बजाय मूत्र में बड़ी मात्रा में प्रोटीन का रिसाव कर रहे हैं। दोस्तों, आपके टखने और पैर सूज गए हैं। किडनी की कार्यक्षमता में कमी से सोडियम प्रतिधारण हो सकता है, जिससे आपके पैरों और टखनों में सूजन हो सकती है। टखनों में सूजन भी हृदय रोग, लीवर रोग और पुरानी पैर की नसों की समस्याओं का संकेत हो सकता है। आपको भूख कम लगती है, यह एक बहुत ही सामान्य लक्षण है, लेकिन किडनी की कार्यक्षमता में कमी के परिणाम स्वरूप विषाक्त पदार्थों का निर्माण एक कारण हो सकता है। मसल्स क्रैम्प्स हो रहा है, बिगड़े हुए किडनी फंक्शन से इलेक्ट्रोलाइट अनबैलेंस का परिणाम हो सकता है। लो कैल्शियम लेवल और खराब नियंत्रित फास्फोरस मसल्स क्रैम्प्स में योगदान कर सकता है। तो दोस्तों, अगर इस प्रकार का कोई भी लक्षण आपको नज़र आता है तो आप जो है देर ना करें, समय रहते जो है अपना टेस्ट कराएं और जानें कि ये जो लक्षण है वो किस कारण से आपको नज़र आ रहे हैं। क्योंकि दोस्तों, जानकारी ही बचाव है। सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आप के शरीर में अगर किसी भी प्रकार की समस्या होती है तो आप उसे अनदेखा ना करें, समय रहते जो है उसका टेस्ट कराएं और उचित इलाज कराएं। तो दोस्तों, इसी आशा के साथ कि आप स्वस्थ रहें, मस्त रहें, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर। तब तक के लिए नमस्कार। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके आल पर सेट कर दीजिएगा। तो मिलते हैं दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।